नमस्कार दोसों, आप शबी का बहुत बहुत श्वागते, दोसों मुझे पता है कि आप अपनी जिवनकाल में बहुत ज़्यादा परिशान हैं, आपने दुख के बहुत दिन गुजार दिये हैं, आपने अपने जिवनकाल में शुक का कभी अपनी असली चन नहीं देख आते हैं, वह पेशा इधर शेव तर चला जाता है, आपकी जिवनकाल में एक परिशानी खत्म होती है, तो कोई नया परिशानी आ जाता है, जिवनकाल में कभी आप दिल से खुश नहीं हुए हैं, शाथी लोग भी आपको परिशान करते हैं, आपकी भावनों की कोई कदर नहीं करता जो बात आप कहना चाहते हैं लोग उन्हें खिलियां उड़ा देते हैं दोसों आपकी जुनकालक में बहुत शारेशे दिन आए हैं जिन में आप अपने आश्वों को लेकर श्वेंग बेठे हैं फिर भी किशी को आप अपने दिल की हाल नहीं बताए तो दोसों हम आप शबी को बता दे कि आज की वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा दोसों अगर आपकी जुनकी यह शारी परिशानी जड़ से खतम ना हो तो फिर कहना जिया दोसों आज की वीडियो में हम आपको जो जानकार देने वाले हैं जो आपको शमाधान बता बताने वाले हैं दोसों आपको ने बिल्कुल यह ध्यान से शुनिएगा बिल्कुल भी आज की वीडियो को आप प्रमिश्ट ना करें इसकी पना किजिएगा क्यों दोसों यह आपके जीवन का शवाल है आपकी जुनकाल में जो परिशानी लगतार कई वर्शन से चल रही ह दोसों उन शर्वी परिशानियों का शर्वाधान आचस्विक आहसे बदाने वाले हैं और जोस्वा आपकी अपकी परिशानी 1005 जर्ट के खत्म होगी इस यह भात की हम दावा करते हैं जहां दोसवार धूस्वाट दोस्वे चुन लेकारियो घ्राइब लाइएम जोगते ह आप शबय को प्राप्त होगी दोस्टों बात करते ही दोस्टों आप शुरू को बता दे कि दुश्मन कभी भी आपको शफल होते नहीं देख सकते और दोस्तों आपके शफलता के बीच रोड़े बनते रहेते हैं और दोस्तों एक चीज आप चुनेंतर जरूर बनाते हैं जिसे कि आपकी वह खुशी आपसे चिंजाए लेकिन यह बात तो हुई बाहरी दुश्मनों की लेकिन दोस्तों उसका क्या करें जो कि आपके घर के अंदर ही बेठा हुआ है दोस्तों यह लोग जो आपके करीबी होते हुए भी आपका अच्छा नहीं चाहते यह लोग आपके शबसे बड़े दुश्मन होते हैं दोस्व हम आप शुगो यह बात बताना चाहेंगे कि अगर आपको आपकी जरुत की मुताबित कुछ नहीं भी मिला तो भी आपने काम चला लिया है जिसे तेसे करके अपने जुनकाल में अपने जुनियापन करते हैं आप हमेशा दुसरों को खुशी देने के लिए अपने शबी एक्छाओं को अपने शबी अर्मानों का गला दबा कर आप उन्हें खुशियां देते हैं जिनकी आज तक कभी भी कदर नहीं हुई और दोस्तों इसका रिजन यह भी है कि आपने जिन के लिए सब आपकी एमोशन या फिर कए आपके ज़जबातों को कभी भी कदर ही नहीं किया जिया दोस्तों आपकी राशी वालों को हम बयाबाद पताना चाहेंगे कि आप लोग वेशे तो सेर की तरह होते हैं आपके शाथ चाही की जितना भी बुरा क्यों नहों आप लोग पलटकर सब्सक्राइब आपके मन में कभी भी दूसरों के प्रती द्वेश की भावना हिंता की भावना या पर यूख हैं तो किशी के प्रती बुरा वैवार आपके अंदर नहीं आया ज्या दोस्तों यहां पर हम आपको पूल बतना चाहेंगे कि हर इंशान की शेहन करने की कोई श जाए बरबाद भी हो जाए योग के हैं तो सब कुछ भिखर जाए फिर भी दोस्तों आप अपना जो आत्मिश्वास है आत्मान समान है उन्हें कभी खोते नहीं दूसरे के शामने गिड़गराते नहीं जे दोस्तों आप हमेशा खुद को एक शरुषे सक्तिमान बनाना चाह है दूसरे के आगे भीक मांगना घड़गराना आपकी कोई जय कोई आधत नहीं होती उन्हें आपको कोई दिलचजबिश भी नहीं होता तोगर आप कोई काम करने की ठान लें तो दोस्तों आप उन्हें पूरा करके है चोड़ते है क्योंकि आपके राशी्वाले जो भी सली हैं थोड़ा Witर होते हैं जिद्द न Reports dynamics काम करें प्पूरा कर करके ही चोड़ते हैं कि एक Spear न फिर में दोस्वा दोसुंह इस तरह उनकी प्यार में शामने वह शाचा बाट को भी अपने दिल पर लगा लेते हैं उनके इमोशन से पीकर बहुत जल्दी जुड़ जाता है और दोसों इतना जल्दी आप भावन नंतों को रुपशे उनसे जुट जाते हैं कि दोसों छोटे चोटे बात पर भी आपको दर्द होने लगता है आपको लगता है कि वह व्यक्ति केश्य होंगी उनके प्रति आपका जो ख्याल है जो आदर शमान है वह बढ़ जाता है लेकि दोसों होता क्या है कि जो अगला व्यक्ति है वह आपकी भावनों को शमय नहीं पाते आप बहुत जादा उनसे कहते हैं दिल की बाते शाल उनके शामने रख देते लेकिन दोसों फिर भी जो अगला व्यक्ति होता है आपकी भावनों का कदर नह ही आग लग गई हो जी दोसों और एशे शेहं से लिंसान आपके राशे कि सभी लोग होते हैं जी दोसों समयधार होने के शाद साथ दायावान भी होते हैं कभी किशे के उपर आंस भी नहीं आने देतेग अगर आपके रायार और मर रहा तो लीव यूँ कहें तो आप मदद करने के लिए आपके पास जितनके कुछ होता है दोस्तुबक आगे बढ़तें और उनकी मदद करते हैं तो आपके राशी वालों के शाथ इसा देखा गया है कि आपकी जो अच्छाई होती है उन्हीं के वज़ेशे आप हमेश्वा गड़े में किर जाते हैं आप चाहते हैं कि हम किशी का बुरा नहीं करेंगे जुनकाल में जो भी व्यक्ति है उनके शाथ रहेंगे मिलबांट कर चलेंगे ल जादा भूलेपन बनने का प्रयाश नहीं करना है दोस्तों कोई दूसरा इंशान जिसको आपने अपना शमझ कर उसके लिए सब कुछ किया और वह इंशान आपकी रिस्पेक्ट ना करें आपकी फिलिंग को हर्ट करें आपको कुछ भी ना शमझे एशे भी बहुत से लोग हैं जो आप शे अपना फाइदा निकालते हैं वह दोस्तों आपको यूज करते हैं इस्तमाल करते हैं और जब उनका काम बन जाए तो दोस्तों फिर आपको पेजिज़क छोड़ देते हैं और फिर आप शी बात भी नहीं करते हैं क्या दोस्तों यह जवाब घटना हैं हम आ आपको बताना चाहेंगे कि आपकी राजिय की वोगों का जो दिल होता है वो बहुत बड़ा होता है तो सुआ आप लोग शोब को बहुत जल्दी माप कर देते हैं लेकिन दोसरुं हाहे बात बता दें ति अब बहुत हो गया जिए हां दोस्वं के शाथ जिसने भी गलत किया है उसे अब शबक शिखाने का मुखा आ गया है उसे अब वैल्यू बताने का टाइम आ गया है अब उसको आपकी एहमियत का पता चलना चाहिए आपका दोस्तों अब अच्छा टाइम आही गया यह शाही समझे लेकिन दोस्तों सावधान भी हो जाए दोस्तों ज आपका दिल वेश्य तो बहुत बड़ा है इसलिए आप लोग कई बार जो आपको धोका देते हैं उनके पीछे वापस लग जाते हैं लोग आपसे दो-चार प्यार बरी मिठी बाते करेंगे आप शिमापी मांगेंगी और आप लोग एक बार फिर उन्हें माप करके उनके पीछे लग जाएंगी तो दोसों एशा अब आपको अपने जुनकाल में बिल्कुल भी नहीं करना है जिया दोसों अब चली आपको बता देते हैं कि आखिर आपकी फिलिंग आपकी एमोशन की आपकी भावनों की कदर कब होगी दोसों हम आपको बता दें कि कल्यूक के महराज बगवान शिन्देव की किरपादिष्टी अब आपके उपर पढ़ने वाली है जिया दोसों जैसा कि आप जानते हैं कि शन्देव अभी वक्रिवस्ता में चल रहे हैं और इस चाल के वज़ेशी शन्देव की किरपादिष्टी आपके उपर पढ़ रही है और दोसों आपके शाथ बुरा किये हैं आप उशे पलट कर कुछ नहीं कहते लगिंदोस्व आप शिव को बता दें कि अब वक्ता आ गया है जब आपको भी जवाब देना है जया दोसों आप शम्य आ गया है आपकी जवाब देने का कि दोसों अब श्वेंग कल्यूप की महराज शाव आपको दिलाएंगे या आपके लाब कारें भ। आपके अधिरी धिरी हकिकत में बदलते जाएगे आपके दुश्मन बातों को जरूर समझेगा दोसों अब आपका शमय जल्द सी जल्द बदने वाला है बस आप अपना कर्म करते रहें दोसों आप शुब को बताना चाहेंगी कि अब आपको अपने जुनकाल में बहुत ही बड़ा शबलता मिलने वाली है जिनके बारे में आपने कभी शपने मे भी नहीं शोचे होंगी जया दोसों आप शबी को बयापाद बता दें कि आपकी कुंडली में 499 शाल के बाद बड़ा राज्योग बन रहा है जया दोसों आप शुब बता दें कि अब आपकी भक्तिशे कल्योग की महराज शंदे बहधी प्रेशन हो चुके हैं जिससे आप आपकी एक नई मिशाल शाबित होने वाली है आपकी एक नई जिन्दगी शुरू होने वाली है अब आपकी एक अलग पहचान बनने वाली है शमाज में भी आपका मान शमान बढ़ने वाले हैं कम्याभी के द्वार आपके रास्ते पर आने वाले हैं आप शुब को बता दे कि गौ कि यह श्युमाशी हो आपके लिए निद्गणी मैं आगे बढ़ते हैं अपनी आफ और अब सिल्ग के लिए धी सिल quality करते हैं कि दोसों आपके रास्ते पर बहुत शारे शे läब के मौके घूलेंगे जिनने में आपके कारी भी नहीं कर पाएंगे लेकिन दोसों शमे अब आपका बदलेगा इनने में आपको वह गड़तिया नहीं करनी है जो आपने पिछले शमे किया है जिया दोसों हम आप शुकू बता दें कि अश्मे आप महत्मुन फिशला शोज समझ कर ही लें जिया दोसों अपने विवेक्षे कारे करने की आपको अशक्ता है कारे चितर में आपकी किश्मत का पूरा शयोग मिलेगा आपको जो भी महनत है उनका पूरा पूरा फल प्राप्त होगा इस दोरान आपकी लोटरी भी लगशक्ती है श्रमाज में इस दोरान मानशमान बढ़ेगा आपके विवाय के जिवन में खुशी आने वाली है किश्मत चमकने के कारण आपकी रुके हुए कारे भीयश में पूरे होने वाले हैं और श्रमाज में जो मानशमान आपने खोया था दोस्तों अब आपको फिर शे प्राप्त होगा और फिर चेतर में आपको पदनती प्राप्त होशक्ता है वैपार में चल रही आपकी शारी परिशानियां अब धीरे-धीरे खत्म हो जाएंगे दोस्तों आयके नए श्रोत अस्तापित होने वाले हैं प्रस्तियां धीरे-धीरे बदलने वाली है प्रत्युगदा प्रिशा में भी आपको इस दोरान शुफलता प्राप्त होशक्ती है वर दोस्तों ये श्रोत में आपको शुनदेप की गिरपा पाने के लिए हर शनिवार को काले तिल के शाथ आटा और शकर मिलाकर चीटियों को डालें इसके शाथी दोस्तों शनिवार की दिन काले तिल, काला कपड़ा, कंबल, लोहे के बरतन, उड़त की डाल आप जितना होशकी गरिबों में, जरत मंदों में दान करें शनिवार की दिन बंदरों को गूर और चने खिलाएं एवंगन हनुमान चलिशा का भी पाट करें, इसे शनिवार का जो शामना है, मनुष को नहीं करना पड़ता है और हनुमान जिक की गरिबा भी इंशे प्राप्त होती है दोस्तों आप शिगो बता दें, कि आप शनिवार के दिन शनि मंत्र का भी जाब करें जब मंत्र है, ओम, शन, शन, शन्चराई, नमा, दोस्तों इस मंत्र का एकश्वार पार जाब करेंगे तो दोस्तों भगवान शुन्देप की गर्पा आपकी जुनकाल पर निर्णतर पड़ती रहेंगी इस ज़राद दोस्तों आप शिवार बता दें कि मंगलवार और शनिवार की दिन भगवान हमान जी के यहाँ शर्षनों का तेल का दीपक जलाई और सुन्दर कान का पाट करें दोस्तों जुनकाल में आपके शारी कारे बनेंगी और शार दोस्तों और शिवार जनकारें के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक करना ना भोलें धन्यवाद आपका दिन शुब रहे